प्रोटीन, फाइबर, विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ सर्दियों के स्पेशल इन लड्डुओं की recipe को। अगर आपने इन लड्डुओं का सेवन कर लिया दो से तीन महीने तक तो मेरी गारंटी है कि आपको जो है सर्दी खांसी तो होने नहीं वाला इस सर्दी में। और दूसरी बात, पूरे साल भर भी नहीं होगा, इतने ज़्यादा ताकतवर लड्डू हैं। तो ये पुराने तरीके से बने हुए recipe है जो बहुत सारे घरों में बनती होगी और बहुत से लोगों को शायद नहीं भी पता होगी, तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। और वैसे भी मैं सीजन्स के हिसाब से recipe शेयर करती हूं, तो विंटर आया है तो winter Special recipes तो बनती है। तो आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा मज़े के बने हैं। और पता है सबसे ख़ास बात ये है कि ये आटे के नहीं हैं, तो ऐसा कौन सा आटा या ऐसी कौन सी चीज़ यूज़ करेंगे जो इतने ज़्यादा हेल्दी बनेंगे, वो आपको आगे वीडियो में पता चलेगा। तो यहाँ पर देखिए हमने गोंद लिया है, ये गोंद कतीरा नहीं है, ये बबूल की गोंद है। ये आपको मार्केट में ईजिली मिल जाएगी। इसे पानी में नहीं भिगोया जाता बल्कि इसे घी में रोस्ट किया जाता है। तो जो मैं बोल रही थी ना प्रोटीन, फाइबर, विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर, तो भाई ये सारे गुण जो है इस अकेली गोंद में होते हैं। तो यहाँ पर हमने वन फोर्थ कप जितना गोंद ले लिया है और इसे हम रोस्ट करेंगे बिल्कुल धीमी आंच पे जब तक कि ये इस तरह से परफेक्ट नहीं हो जाती हैं। तो इस तरह से फूल जाएगी और एकदम लाइट हो जाएगी, तब तक आपको इसे रोस्ट करना है। और इसके बाद जो है हम जो है इसे साइड पे रखेंगे। अब हम यूज़ करने वाले हैं बादाम। तो यहाँ पर हमने वन फोर्थ कप ही बादाम लेने हैं, लगभग पच्चीस से तीस जो है ये बादाम है जिसको हम धीमी आंच पे रोस्ट करने वाले हैं। और बादाम के साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे काजू को भी। तो बादाम और काजू दोनों की मैंने सेम क्वांटिटी ली है और साथ में ही रोस्ट कर देंगे। बादाम को आप थोड़ा सा पहले डालिएगा क्योंकि क्या है कि बादाम को रोस्ट होने में थोड़ा सा ज़्यादा वक्त लगता है, जबकि जो काजू का कलर है वो जल्दी से चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए बादाम के फ़ायदे बताने की ज़रूरत नहीं है, बादाम और काजू के फ़ायदे तो आप सभी को पता ही होंगे। और यहाँ पर हम यूज़ करने वाले हैं ये वॉलनट। तो यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप ही वॉलनट भी लिया है, यानी कि अखरोट लिया है। अगर आपका घी कम पड़े तो आप इसमें एक दो चम्मच घी और ऐड कर सकते हैं। इस पूरी recipe में मैंने सिर्फ चार टेबल स्पून घी का यूज़ किया है और इस चार टेबल स्पून घी से मेरे लड्डू थे वो बन करके तैयार हो गए हैं। तो वॉलनट आप सभी को पता है एक तो दिमाग के लिए बहुत अच्छा होता है, इम्यूनिटी के लिए बहुत अच्छा होता है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आप चीज़ें भूल जाते हैं तो आप ज़रूर से वॉलनट को अपनी डाइट में शामिल कीजिए। और इसके साथ ही साथ हम किशमिश को यूज़ करने वाले हैं। वन फोर्थ कप ही मैंने किशमिश भी ली है। तो जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं ना वो मैंने एक मेज़रमेंट सेट कर लिया था एक चौथाई कप का, और उसी के नाप से मैंने सारे जो ड्राई फ्रूट हैं उसे मेज़र किया है। देखिए वन फोर्थ वन फोर्थ करते करते अगर आप फोर बार ले लेंगे तो एक कप का मेज़र हो जाता है। तो यहाँ पर इसे भी हमने रोस्ट कर लिया है। अब हमें चाहिए ये सूखा वाला नारियल, इसे हम कुछ इस तरीके से कट कर लेंगे। बस आपको ऐसे रफली चॉप कर लेना है।
ये हमने लगभग आधे कप से तक का करीब होगा और आधे कप जितना ही मैंने ये ड्राई डेट्स लिया है। इसकी हमें क्या करना है, अंदर की जो गुठली होती है ना उसे निकाल देना है। तो आराम से आप जो है चाकू से कट करके या ऐसे फोड़ फाड़ के <laughs> इसकी जो गुठली है उसको निकाल दीजिए। और अब मैं आपको थोड़े से इसके फ़ायदे भी बताऊंगी कि इसके जो है क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो पहले तो हम इसे जो है रोस्ट करेंगे और मैं यहाँ पर क्या करूँगी, इसे साथ में ही रोस्ट करूँगी। मतलब कि जो हमारा नारियल था और हमारा जो खजूर, खजूर ही बोलते हैं ना <laughs> ड्राई डेट्स को, तो ये दोनों हम साथ में छुआरा जिसे बोलते हैं, इसे साथ में जो है हम रोस्ट करेंगे। तो जो हमारी स्किन है, अगर आपकी स्किन जो है बहुत ड्राई पड़ती है तो आ कहा जाता है कि नारियल खाया करें, तो विंटर्स के टाइम पे तो ऐसा पड़ता ही है, स्किन प्रॉब्लम भी होती है, ड्राई हो जाती है, तो आप ज़रूर से इसे जो है शामिल कीजिए। इसके अलावा आयरन की कमी को दूर करता है, तो इसलिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है हमारा जो सूखा नारियल है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इन दोनों को रोस्ट किया और रोस्ट करने के बाद कुछ इस तरीके से ठंडा करके पीस लिया, तो थोड़ा सा काम आसान हो गया। अब देखिए यहाँ पे आप ड्राई फ्रूट्स को इस तरह से चॉप कर सकते हैं, या फिर अगर आपको थोड़ा सा जल्दी <laughs> आपको जल्दबाजी का काम पसंद है, इतना लग रहा है कि यार कौन चॉप करे, तो आप इस तरीके से इसे दरदरा कूट लीजिए। मुझे ना थोड़े ड्राई नट्स के जो बाइट्स आते हैं वो लड्डू ज़्यादा अच्छे लगते हैं। बाकी आप मिक्सर में ग्राइंड करके इनका पूरा पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है। कढ़ाई को मैं इस तरीके से एक टिश्यू पेपर से पोंछ लेने वाली हूँ, क्योंकि बर्तन मैंने ही धोने हैं <laughs> तो जितने कम से कम बर्तन हो आप उतने कम से कम निकालिए, सर्दियों में तो और मन नहीं करता है। अब यहाँ पे जो मैं आटा यूज़ कर रही हूँ वो मैं यूज़ कर रही हूँ कौन सा आटा है, ये है चेस्टनट फ्लोर। अब इसको बोलते हैं हम लोग सिंघाड़े का आटा। तो ये हमने सिंघाड़े का आटा यूज़ किया है। आप वैसे तो नॉर्मल आटा भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब कि गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं, लेकिन सिंघाड़े के आटे के अपने फ़ायदे हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना हम इसे सिंघाड़े के आटे से बनाएं। और दूसरी बात, अगर बीच में कोई व्रत पड़ जाता है, क्योंकि मैं इसे स्टोर करने वाली हूँ दो से तीन महीने के लिए, तो इसे मैं व्रत में भी खा सकती हूँ, तो अलग से निकाल के रख दूँगी, जिसे झूठा नहीं करेंगे और व्रत में भी खा पाएंगे। तो इस तरीके से आप भी कर सकते हैं। अब मैंने देखिए इसमें लास्ट में मिलाई है ये पॉपी सीड्स, तो यहाँ पर वन टेबल स्पून जितना मैंने पॉपी सीड्स मिलाया है, एकदम लास्ट में मिलाया है क्योंकि आटा इतना गर्म होगा कि पॉपी सीड्स उसी में रोस्ट हो जाएगी। अच्छा खासा मैंने कलर चेंज कर लिया था आटे का। और अब हमें लेना है देखिए गुड़, तो यहाँ पर हमने एक कप गुड़ लेना है। देखिए दो कप आटा है तो उसमें एक कप गुड़ एकदम इनफ होगा, उससे ज़्यादा मत डालना। और आटे को, सॉरी <laughs> गुड़ को हमें चॉप करना, आटा कैसे चॉप होगा, इस तरीके से चॉप करने के बाद हम गुड़ को मेल्ट करेंगे। मेरे पास ये वाइट वाला गुड़ था तो मैंने वाइट वाला यूज़ किया है। अगर आपके पास देसी वाला गुड़ हो तो और भी अच्छी बात है, आप उसको यूज़ करके बना सकते हो। तो यहाँ पर मैंने एक सॉस पैन में डाल दिया है, साथ में वन फोर्थ कप जितना हम इसमें जो है पानी डाल देंगे। इससे ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस इतना पानी एकदम इनफ होगा। और इसे हम बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर या फिर लो हीट पर इस तरीके से गर्म करेंगे। तो हमें इसकी कोई चाशनी नहीं बनानी है जब तक कि गुड़ मेल्ट नहीं हो जाता, बस आपने तब तक पकाना है इसे। और ये अच्छे से पक चुका है बहुत ही अच्छी तरीके से। और अब हम गैस को बंद कर देंगे, इसे हम साइड पर रखेंगे।
चलिए अब सारी चीज़ों को कंबाइन किया जाए और इसके बनाए जाए बढ़िया से लड्डू। तो सबसे पहले हमने जो है आटा डाल दिया है, ये जो हमारा सिंघाड़े का आटा था ना, हमने वो डाल दिया है। और इसके बाद जो है हम इसमें डाल रहे हैं सौंठ। तो ये मैंने सौंठ का पाउडर यानी कि अदरक का जो पाउडर होता है ना, उसे डाल दिया है। और अब जो है हम जो हमने जितनी ग्राइंड की हुई चीज़ें थी ना, वो हम डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने जो है जितनी भी हमारी चीज़ें थी, जैसे कि हमारा नारियल और छुआरे को हमने ग्राइंड किया था और इसे हमने जो है रोस्ट किया था, जो हमारे ड्राई नट्स थे उन्हें डाल दिया है। अब सौंठ का पाउडर तो आप सभी को पता ही है कि हमारे सर्दियों में सौंठ का पाउडर, अगर आपको सर्दी हो गई है तो सौंठ का पाउडर शहद के साथ मिलाने पीने से कितना फ़ायदा मिलता है। गुड़ को जो है हम इस तरीके से छान करके डालेंगे ताकि जो इम्प्योरिटीज़ हैं वो निकल जाएँ। अब सिंघाड़ा जो है हम उसकी बात कर लेते हैं, क्यों मैंने सिंघाड़े का आटा यूज़ किया है। तो सिंघाड़े का जो आटा होता है ना, वो हड्डियों को मजबूत बनाता है और ठंडियों में अक्सर होता है कि जो है क्या होता है, हड्डियों से ऐसे चटपट की <laughs> आवाज़ें आती हैं, खासकर बूढ़े लोगों को, जो बुज़ुर्ग होते हैं उनको ज़्यादा आती हैं। तो हड्डियों को मजबूत करता है क्योंकि हम मखाने नहीं ऐड कर रहे थे तो कैल्शियम आना चाहिए ना, <laughs> तो उसके लिए मैंने जो है सिंघाड़े का आटा यूज़ किया है। और इसके बाद आपको मैं बताऊँ, इससे जो है नींद बहुत अच्छी आती है। सिंघाड़े के आटे में विटामिन सिक्स बहुत अच्छी मात्रा में होता है, जिससे हमें नींद बहुत अच्छी आती है, मोटापे को कम करता है। तो ऐसा नहीं है कि आप लड्डू खा रहे हैं तो ये गिल्ट के साथ खाएं कि यार इसके खाने से वज़न बढ़ जाएगा। एक तो हमने शुगर यूज़ नहीं की है, दूसरा हमने घी बहुत कम मात्रा में यूज़ किया है और तीसरा हमने सिंघाड़े का आटा यूज़ किया है। तो इस तरीके से मैंने बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है और अब हम इसके लड्डू बांधेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, बहुत आराम से ये जो लड्डू हैं वो बन जाएंगे। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जब आप इसमें गुड़ का जो सिरप डालेंगे वो हल्का गर्म होना चाहिए, आपको बिल्कुल ठंडा करके नहीं डालना है। और ये देखिए कितने अच्छे से हमारे जो लड्डू हैं वो बन गए हैं। इसी तरीके से हम सारे लड्डू बना करके तैयार करेंगे। लड्डू का साइज़ आप अपने हिसाब से रखते हो सकते हो, मतलब थोड़ा सा बड़े थोड़े से छोटे। अब जितनी बातें हो सकती थी मुझसे मैंने आप सभी को बताई है इस लड्डू के फ़ायदे के बारे में। और अगर आपको कुछ ज़्यादा फ़ायदे पता है तो मुझे <laughs> कमेंट करके बता सकते हैं। इन्हें आप स्टोर कर सकते हैं बंद डिब्बे में, दो से तीन महीने में कुछ नहीं होने वाला, आराम से आप खाइए, बहुत ही मज़े के लगते हैं। विंटर स्पेशल और भी रेसिपीज़ आएंगी, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ प्लीज़ शेयर कर देना यार, बहुत मेहनत लगती है। तो प्लीज़ एक शेयर और एक लाइक एक कमेंट तो बनता है ना, इतना डिज़र्व करती हूँ। Bye bye.